हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे RAAS की, मतलब renin angiotensin aldosterone system. तो दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए फार्माकोलॉजी इन हिंदी। तो RAAS, renin angiotensin aldosterone system, तो जनरली ये जो सिस्टम है it is a classic endocrine system. You can say that it is a classic endocrine, ये क्लासिक एंडोक्राइन सिस्टम है which involved in the management of BP और regulate the BP, और we can say that it regulate the BP for long term. ये लॉन्ग टर्म बीपी रेगुलेशन करने में इन्वॉल्व रहता है सिस्टम। फ्रेंड्स, ये जो सिस्टम है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है इस पर cardiovascular disorder, specially blood pressure, hypertension cases में। अब जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि डे टू डे लाइफ हमारा जो blood pressure है वो एक दिन में पता नहीं कितने बार इंक्रीज़ होता है, कितने बार डिक्रीज़ होता है, depending upon our mental status और फिजिकल एक्टिविटी। तो वो जो blood pressure डिक्रीज़ या इंक्रीज़ होता है वो ऑटोमेटिकली मैनेज हो जाता है। जैसे अगर मान लीजिए आपका बीपी अगर बढ़ गया है तो वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, या बीपी कम हो गया है तो ऑटोमेटिकली वो बढ़ जाएगा। इसका मतलब है कि हमारे बॉडी में कुछ ऐसे मैकेनिज्म्स है, कंपेंसेटरी मैकेनिज्म्स है, जो कि ये बढ़े हुए बीपी या कम हुए बीपी को ऑटोमेटिकली नॉर्मल करने का काम करते हैं। और इन्हीं में से एक जो सिस्टम है वो है RAAS, renin angiotensin aldosterone system. Generally ये जो सिस्टम है ये आपका in the case of low BP और in the case of low serum sodium ion concentration, ये दो कंडीशन में जो ये RAAS है ये एक्टिवेट होगा। ठीक है, जब भी आपके बॉडी का blood pressure डाउन रहेगा या फिर किसी कारण से सीरम में जो है सोडियम लेवल कम हो जाएगा, उस केस में जो RAAS है वो एक्टिवेट होता है। अब ओवरऑल एक नटशेल में देख लेते हैं कि RAAS करता क्या है। So whenever there is a decrease in blood pressure, as a result ये kidney हो गई, Your kidney activate the RAS। Kidney का बहुत बड़ा रोल है RAS को एक्टिवेट करने में, और RAS जो है ये फर्दर फिर आपके kidney थ्रू अपने फंक्शन प्रोड्यूस करता है, kidney, या तो फिर वो अपनी एक्शन शो करता है ब्लड वेसल को। ये दो स्पॉट पर अपना RAS system जो है वो एक्टिविटी शो करता है, and because of which there is a increase in blood pressure. तो नॉर्मली जब भी बॉडी में बीपी डाउन होता है किसी भी कारण से, तो वो बीपी ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है with the help of RAS। RAS जो है उसको नॉर्मल से नॉर्मल बीपी ये करने में, रिस्टोर करने में बहुत बड़ा मेजर रोल रेगुलेट, बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करता है। अब अपन थोड़ा सा डीप में देख लेते हैं कि RAS actually में वर्क कैसे करता है, एक्चुअल मैकेनिज्म उसका। तो ये यहाँ पे मान लीजिए ये है आपकी इस तरीके से, this is your kidney, एक और kidney इधर ड्रॉ कर लेता हूँ, this is your kidney. अब दोस्तों kidney हमको पता है कि kidney में जो है ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है, आयंस जो है वो रीअब्सॉर्ब होते हैं। तो इसमें जो हमारा इसमें जो बोमेन्स कैप्सूल, नेफ्रॉन में जो बोमेन्स कैप्सूल होती है, उस बोमेन्स कैप्सूल में ग्लोमेरुलस होता है, ये तुमको पता ही है। तो इसमें जो ये एक आर्टरियोल आती है और एक आर्टरियोल जाती है, तो जो आर्टरियोल ब्लड लेकर आती है उसको बोलते हैं अफरेंट आर्टरियोल्स, और जो आर्टरियोल्स ब्लड निकल लेकर जाती है उसको बोलते हैं इफरेंट आर्टरियोल्स। तो ये ब्लड लेकर आ रही है नेफ्रॉन में और ये ब्लड लेकर जा रही है। तो ये यहाँ पर फिर ये कैपिलरी जो है वो एक टाइप का नेटवर्क बनाती है। यूरिन फॉर्मेशन जो मेरा वीडियो है उसमें मैंने ये पूरी तरीके से डिस्क्राइब किया हुआ है। और इसी capillary of network of capillary को हम बोलते हैं ग्लोमेरुलस। अब फ्रेंड्स इसके पास में यहाँ पर सेल्स होती है जिसका नाम है यहाँ पर एक इस टाइप की सेल होती है, ये जो कि बोमेन्स कैप्सूल से बाहर के साइड होती है, इसमें नियर। तो ये जो सेल्स होती है इसका नाम है जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स। तो जब भी अब यहाँ पर जो ये जक्स्टा वर्ड है उसका मीनिंग होता है नियर, तो नियर the glomerulus. तो ये जो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स है ये क्या करती है कि जब भी there is a decrease in blood flow, कि किसी भी कारण से अगर blood pressure डाउन हो रहा है, सोडियम कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रहा है, तो नेफ्रॉन में जो है या जो ग्लोमेरुलस पार्ट है इसमें जो है ब्लड सप्लाई कम हो जाता है। ब्लड सप्लाई कम हुआ, blood pressure कम हुआ, तो जैसे ही ये जो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स है ये फील करती है, सेंस करती है कि there is a decrease in blood pressure और there is a decrease in blood flow, so it releases the component called as prorenin. Prorenin को रिलीज करती है और ये कन्वर्ट हो जाता है in the sense of hypotension, ये कन्वर्ट हो जाता है renin में। और जैसे ही renin एक एंजाइम है, तो जनरली बहुत से लिटरेचर में ऐसा लिखा रहता है कि renin जो है वो kidney द्वारा रिलीज किया जाता है, लेकिन एक्चुअली में प्रोरेनिन बनता है। प्रोरेनिन जो है वो हाइपोटेंशन के इन्फ्लुएंस में फिर renin में कन्वर्ट होता है। Then उसके बाद लीवर में से यहाँ पर एक और कंपोनेंट रहता है angiotensinogen. angiotensinogen एक कंपोनेंट है जो कि आपके लीवर में सिंथेसाइज होता है। ये यहाँ पर इस टाइप से आपके लीवर में सिंथेसाइज होता है। It is a, you can say that plasma protein. ये जो है एक टाइप का प्लाज्मा प्रोटीन है, जो angiotensinogen है उसको हम प्लाज्मा प्रोटीन बोल सकते हैं। तो ये angiotensinogen जो है ये फिर एंजियोटेंसिन 1 में कन्वर्ट होता है। एंजियोटेंसिन 1 इसको कन्वर्ट करने का काम करता है renin. अब ये एंजियोटेंसिन 1 जो है it is a inactive moiety, इसका कोई भी फार्माकोलॉजिकल एक्शन नहीं है, लेकिन ये फिर फर्दर जो है लंग्स में जो है ये हो गए आपके इस टाइप से लंग्स में जो है एक एंजाइम रहता है जिसका नाम है ACE। ACE means angiotensin converting enzyme। इसका क्या फंक्शन है? ये एंजियोटेंसिन 1 को एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट करता है, एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट करता है। अब ये जो angiotensin 2 कंपोनेंट बन गया, it is pharmacologically active. तो ये जो सिस्टम है स्टार्ट हुआ आपके renin से, renin जो कि kidney ने बनाया, प्रोरेनिन जो है वो हाइपरटेंशन के इन्फ्लुएंस में renin में कन्वर्ट हुआ। Then liver से प्लाज्मा प्रोटीन मतलब एंजियोटेंसिन सीक्रेट होता है, ये आपके in the presence of renin get converted angiotensin 1, और फिर जो लंग्स में जो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम्स होते हैं वो एंजियोटेंसिन 1 को एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट करते हैं। एंजियोटेंसिन 1 जो है it is pharmacologically inactive, but angiotensin 2 जो है it is pharmacologically active. तो अब ये एंजियोटेंसिन 2 के फंक्शंस देख लेते हैं। एंजियोटेंसिन 2 एक्चुअली में क्या क्या इसके एक्शंस हैं। तो angiotensin 2 effects, angiotensin 2 effects. तो एंजियोटेंसिन 2 इफेक्ट्स में सबसे पहले इसका जो मेजर एक्शन है वो है आपके ब्लड वेसल। सबसे पहले जो इफेक्ट है इसका ब्लड वेसल। अब ब्लड वेसल पे इफेक्ट की बात करते हैं तो ये जो है दोनों के दोनों, मतलब कि यहाँ पर आर्टरी, ये आर्टरी और वेन, दोनों के दोनों पे ये एक्शन प्रोड्यूस करता है वेन. अब जैसा कि एनजीओ, ये यहाँ पर इसका नाम ही है angiotensinogen, तो ये जो एनजीओ वर्ड है इसका मतलब होता है वेसल, और ये टेंसिनोजेन का मतलब होता है कंस्ट्रिक्टर। तो ये ऐसा एजेंट्स है जो कि ब्लड वेसल को कंस्ट्रिक्ट करता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब हम इसकी बात इफेक्ट की बात करते हैं तो आर्टरी और when इन दोनों के दोनों को ये क्या करेगा, कंस्ट्रिक्ट करेगा। So it having the vasoconstrictive effect, it causing the vasoconstriction. Okay, अब आर्टरी के vasoconstriction से क्या होगा और वेन के vasoconstriction, तो आर्टरी जैसे ही कंस्ट्रिक्ट होगी it causes the increase in total peripheral resistance. Total peripheral resistance increase हो जाएगा as the artery get constricted, and if the vein get constricted there is a increase in venous return. Venous return जो है वो बढ़ जाएगा। ओवरऑल जो है इन दोनों के कारण there is a increase in blood pressure, there is a increase in blood pressure. तो ब्लड वेसल का जो vasoconstriction कॉज करेगा ये, उसके कारण ये आर्टरी और वेन दोनों का एक्शन शो करता है, उसके कारण ओवरऑल इफेक्ट के कारण blood pressure जो है इंक्रीज होता है। और ये जो इफेक्ट है it is very rapid effect, ये बहुत ही रैपिड इफेक्ट होता है, ठीक है। Then उसके बाद सेकेंड इफेक्ट जो है इसका, it is on kidney. Kidney पे इसका सेकेंड मेजर इफेक्ट है। kidney पे इसका इफेक्ट है दो टाइप से, एक तो डायरेक्ट इफेक्ट और सेकंड जो है it is indirect. Direct और इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट तो ये डायरेक्ट इफेक्ट में हम जानते हैं कि जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होता है GFR, it is directly proportional to the blood flow. Means कि ब्लड फ्लो जितना ज़्यादा होगा नेफ्रॉन में, kidney में, उतना ज़्यादा GFR filtration rate होगा। जितना कम ब्लड फ्लो होगा उतना कम फिल्ट्रेशन रेट होगा। तो angiotensin II का हमने देखे थे कि ब्लड वेसल पे क्या एक्शन है, आर्टरियोल्स पे ये क्या करता है, आर्टरी पे ये उसको कंस्ट्रिक्ट करता है। इसका मतलब है कि जो नेफ्रॉन में जो अफरेंट आर्टरियोल्स आ रही है, अफरेंट आर्टरियोल्स, उसको भी ये कंस्ट्रिक्ट करेगा। अब जैसे ही angiotensin II अफरेंट आर्टरियोल्स को कंस्ट्रिक्ट करता है, there is a reduce और decrease in blood flow to kidney. Blood flow जो है kidney को डिक्रीज हो जाता है, उसके कारण there is a decrease in urine output. तो जैसे ही ब्लड फ्लो कम हो जाता है kidney में, उसके साथ साथ वैसे ही क्या होता है, यूरिन आउटपुट जो है वो डिक्रीज हो जाता है। सेकेंड जो इफेक्ट है इसका इनडायरेक्ट इफेक्ट, उसमें angiotensin II जो है, angiotensin II it act on the adrenal gland, it act on the adrenal gland. Adrenal gland के ऊपर एक्ट करने के कारण क्या होता है कि it releases the aldosterone. And हम सभी जानते हैं कि aldosterone क्या है, it is a anti diuretic hormone, ये एक एंटी डायूरेटिक हार्मोन है। तो जैसे ही aldosterone रिलीज होता है, there is a increase in sodium reabsorption and there is also increase in water reabsorption. ये सोडियम और वाटर दोनों के रीअब्सॉर्प्शन को इंक्रीज कर देता है कौन, aldosterone. सो ओवरऑल अगर देखा जाए, ओवरऑल जो kidney के ऊपर इफेक्ट है, पहला तो हो गया आपका there is a decrease in urine output, urine output कम हो गया तो उनकी ब्लड फ्लो टू की kidney जो है वो रिड्यूस हो गया, तो अल्टीमेटली जो यूरिन आउटपुट है वो कम हो गया। सेकंड इफेक्ट हमने देखे, there is a increase in sodium reabsorption and third there is a increase in water reabsorption. तीनों इफेक्ट kidney के ऊपर देखे। So as a result of all these three effects, there is an increase in extra cellular fluid, extracellular fluid बढ़ जाता है। Second, there is a increase in capillary pressure, capillary pressure भी इंक्रीज हो जाता है, capillary pressure, and because of all this there is a increase in arterial pressure for long term, long term के लिए ये इंक्रीज हो जाता है। ये हो गया आपका kidney और ब्लड वेसल पे एक्शन। अब थर्ड जो एक्शन है, it is on the bradykinin. Bradykinin as we all know, हम सभी जानते हैं ब्रेडिकाइनिन के बारे में। तो ब्रेडिकाइनिन क्या है, मैं थोड़ा सा बता दूं। Bradykinin is a peptide which is present in blood, and in general it is called as natural vasodilator. ये बॉडी में जो है vasodilation का काम करता है। तो जो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम है ACE, it degrades the Degrades the bradykinin. अब ब्रेडिकाइनिन जो है उसका डिग्रेडेशन कॉज करता है। एज अ रिजल्ट क्या होता है, there is a, क्योंकि ये ब्रेडिकाइनिन जो है it is a vasodilator. अब उसका अगर डिग्रेडेशन होगा सो it will, इसका अगर डिग्रेडेशन हो रहा है so there is a result vasoconstriction, vasoconstriction cause. And at last the fourth system on which there is a effect of angiotensin II is the sympathetic nervous system. Sympathetic nervous system. तो angiotensin II जो है it increases the activity of sympathetic nervous system, which leads to increase in the blood pressure by increasing in heart rate, or we can say that there is an increase in force of contraction. तो ये सब एक्शंस के कारण क्या होता है कि जो blood pressure है वो इंक्रीज हो जाता है। तो ये थे effect of angiotensin II on blood vessel, ये ब्लड वेसल, then उसके बाद kidney, then उसके बाद bradykinin and sympathetic nervous system. So by this way the RAS is regulating the blood pressure. It starts with hypotension. Hypotension start होता है और उसके बाद it regulate the blood pressure and there is an increase in BP. So ये BP को increase करने का काम करता है। जनरली ये हाइपोटेंशन में स्टार्ट होता है, हाइपोटेंशन के साथ ही स्टार्ट होता है।